नमस्कार।
जी नमस्कार नमस्कार।
बातचीत कर रहे हैं news letter with Rakesh Ranjan YouTube channel के संपादक राकेश रंजन जी के साथ। बिहार में फिर से एक बार विशेष पैकेज का नारा जो है काफी बुलंद हो रहा है और वो एकदम ठीक चुनाव के समय में, क्योंकि लोजपा रामविलास के सर्वे सर्वा और अध्यक्ष चिराग पासवान ने जो आरोप लगाया या कहिए कि जो उन, उनका बयान है कि सत्रह से लेकर के बाईस तक वो सरकार में थे और बहुत ही करीबी थे, तो उस समय वो बार बार क्यों नहीं जाकर के प्रधानमंत्री से मिलते थे विशेष पैकेज को लेकर के, जबकि ये दोनों की सहमति थी, भाजपा की भी सहमति थी और जदयू की भी सहमति थी। तो ऐसे मौके पर चूंकि अब वो राजद के साथ हैं और चूंकि वो चुनाव है, तो वहां की जनता को बरगलाने के लिए नीतीश कुमार ने यह स्लोगन फेंका है मुख्यमंत्री।
देखिए, नीतीश कुमार को खास करके विशेष पैकेज की बात पर आएंगे ना, तो लेकिन नीतीश कुमार को एक पत्रकार के रूप में हम कम से कम यह मानते हैं कि वो चाहे जो भी बातें आती जाती है वो होती रहती है, लेकिन ईमानदारी के मामले में हम उनको नहीं कटघरे में बहुत रहता है ना, उसमें आप बोलिएगा कि एक बार की कुछ हम ऐसा नहीं कर सकते।
तो ये ईमानदारी, ये ईमानदारी चिराग पासवान ने जो सवाल उठाया कि यह ईमानदारी सत्रह से क्यों नहीं दिखी जो अभी दिख रही है?
नहीं तो हम हाँ, वही आ रहे हैं, लेकिन कुल मिला के जब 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 नीतीश कुमार विशेष पैकेज के मुद्दे को लेकर के सामने आते हैं ना, तो फिर लगता है कि फिर एक माने वो फिर ईमानदार राजनीतिक नहीं रह जाते हैं। जो राजनीति में कहा जाता है ना कि जो भी दल है आज के तारीख में, जो भारतीय लोकतंत्र में जो बातें होती है उसको जो खास करके आप वामपंथी लोगों से जब चर्चा करेंगे तो इसको बोलते हैं, जो भी पार्टियां उसको बोलते हैं पूंजीवादी लोकतंत्र के पक्षधर है, नहीं समझ रहे। तो कुल मिला के फिर नीतीश कुमार वहीं जा आ जाते हैं। वो भले वो सामाजिक न्याय की बात करें, कुछ भी बात करें, समृद्ध समाज की बातें करें, लेकिन कुल मिला के वहीं खड़े हो जाते हैं क्यों फिर वही है, माने उनकी कुल मिला के सत्ता राजनीति के इर्द गिर्द ही उनकी राजनीति केंद्रित है।
इस पर आप अगर दूसरे दलों को भी लेंगे तो इस मामले में अगर आप सचमुच कहें तो आज की तारीख में चिराग पासवान की राजनीति में क्या हैसियत है, कभी हम भी मूल्यांकन करते हैं, चूँकि जो कार्यक्रम होते हैं कार्यक्रम में लोग जुटते हैं। अब भीड़ का जुटना वोट के रूप में माने क्या बोलते हैं उसको सामने आना, परिवर्तित होना कितना संभव है नहीं है, उसके भी बहुत बहुत तेरे उदाहरण हैं। लेकिन सचमुच मानिए तो यह कहने में कोई हिचक नहीं होनी चाहिए कि भाजपा भले आज के तारीख में अपने को अगुआ मानते हुए, चाहे वो केंद्र की राजनीति के परिपक्ष में हो या बिहार की राजनीति के परिपक्ष में हो, अपने को कहती है कि अगर हम सत्ता के खिलाफ खड़े हैं तो हम हैं आज के तारीख में बड़े। लेकिन सचमुच विपक्ष की भूमिका अगर कोई निभा रहा है और तार्किक तरीके से निभा रहा है तो चिराग पासवान तो निभा रहा, ठीक है। जबकि आज की तारीख में जो वर्तमान हैसियत अगर देखेंगे तो फिर चिराग पासवान की संख्या बल के हिसाब से क्या हैसियत हो सकती है, नहीं है। लेकिन सवाल उठाने के मामले में और तार्किक रूप से देखिए, अगर चिराग पासवान अपराध के मुद्दे पर सवाल उठाते हैं, बेरोजगारी के मुद्दे पर सवाल उठाते हैं या उठाते रहे हैं कालक्रम में, आप उनके पिताजी यानी लोजपा के गठबंधन को और उसके साथ होके जो सरकार को, उसको आप किनारे करिए, चूंकि अब वो रामविलास जी की भी पार्टी है नहीं, ठीक है ना, अब तो उनका भी पार्टी खंड खंड में होके दो खंड है, तो इनकी तो एकदम नई पार्टी है। तो उस हिसाब में आके देखिए तो इस हिसाब में तो कहीं कुछ नहीं होता है। लेकिन सवाल उठाने में आप विशेष पैकेज की मांग करते हैं, भैया आप कितना दिन से आप मुख्यमंत्री हैं, आप भाजपा के सहयोग से, छोड़ दीजिए पुरानी बात, कम से कम चौदह से केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार है, अगर आपको विशेष राज्य का दर्जा कौन देगा, केंद्र सरकार देगी। तो अगर बीस सौ चौदह से ही नरेंद्र मोदी की अगुवाई में सरकार है, तो बीस सौ चौदह से लेकर बीस सौ तेईस तक कितनी बार आप भाजपा के समर्थन से मुख्यमंत्री रहे हैं, और उस समय आपकी मांग कहाँ चली गई थी? जब जब उठाते हैं, जब जब सत्ता के साथ खड़े नहीं होते, केंद्रीय सत्ता के साथ, जब भी केंद्रीय सत्ता के साथ जाते हैं, इनका यह मुद्दा कौन हो जाता है। यही आप केंद्रीय विश्वविद्यालय के मामले में देखिए, पटना विश्वविद्यालय, पटना, हाँ, उसको केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा देने की बात हुई थी ना इस समय, जो मोदी जी आए थे बोले थे कि सब कुछ हुआ, बाद में आई गई कुछ नहीं हो गई, तो साथ रहे तो मौन धारण किए रहे, और जैसे ही फिर दूसरे खेमे में आए तो वे अरे तो भाजपा ने छल कर दिया, मोदी जी ने छल कर दिया। तो कुल मिला के जो आज के तारीख में जब राजनीति चल रही है, अभी जो जाति गणना के आंकड़े को लेकर के आए और जो आरक्षण का दायरा बढ़ा करके पचहत्तर प्रतिशत करने की बात आई, उसमें कहीं ना कहीं भाजपा भी पूरी तरीके से सख्ते में दिखी और सख्ते में नहीं, उनका दोहरा चरित्र भी उजागर हुआ, ठीक है ना, इस रूप में कि आप गन्ना का विरोध भी कर रहे हैं, जब बातें आ रही है तो यह भी कर रहे हैं कि अरे भाई हम भी तो उस समय थे साथ में, तो प्रस्ताव पारित हुआ था। जब रिपोर्ट उन्हीं के लोग कोर्ट में भी जाते हैं, फिर जब गणना होती है, रिपोर्ट सार्वजनिक होते हैं, तो रिपोर्ट का विरोध नहीं करते हैं, रिपोर्ट गलत है यह कहते हैं। जब वो आरक्षण का प्रस्ताव लेकर के आ जाते हैं तो आप विधानसभा में विरोध नहीं करते हैं, ठीक है ना, वहाँ बहुमत से प्रस्ताव पारित हो जाए, बहुमत नहीं, सब, सब सर्वमत बोलिए, सिर्फ बहुमत नहीं, सभी दलों से हो जाता है, राज्यपाल आते हैं प्रस्ताव पारित कर देते हैं। तो कुल मिला के अगर नीतीश जी को लगता है कि हम जाति गणना करा करके और आरक्षण का दायरा बढ़ा करके, तो इनको भी जो विशेष पैकेज का मामला है ना, कुल मिला के अपना क्या बोलते हैं वेटेज बढ़ाने का मामला है। कहीं ना कहीं इसमें इनको ईमानदार कहीं कोई उद्देश्य नहीं है कि हाँ कुछ करना है। और कुल मिला के भैया
क्या ये सभी क्या ये सभी मुद्दे जो हैं, ये जो चुनाव के समय में उठाए जा रहे हैं, क्या ये सब राजद के मुद्दे हैं? और इसके पीछे ठीक है उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव तो होंगे ही, लेकिन क्या सुप्रीमो, राजद सुप्रीमो लालू यादव जी भी हैं?
देखिए, कुल मिला के अभी जो नीतीश जी की राजनीति है ना, समझ रहे हैं ना, वो राजनीति अब बहुत साफ है। अब जो नीतीश जी के जो तमाम फैसले हो रहे हैं, ठीक है ना, उसको आप उनका स्वतंत्र फैसला नहीं कह सकते, ठीक है ना। वो फैसला जो है ना, पूरा कसम कस वाला फैसला है। जो फैसला वो नहीं लेना, नहीं भी लेना चाहते हैं उसको भी ले रहे हैं, जो लेना चाहते हैं उससे भी सहमति बना करके नहीं होता, आपस में तालमेल करके। कुल मिला के धूल झोंकने वाली बात जो है ना, वह है। दबाव तो है ही है, जाहिर है, क्योंकि जो तस्वीर है जो सामने है, कुल मिला के वो भी अपने राजनीतिक अस्तित्व की लड़ाई जो है बहुत मुश्किल से लड़ रहे हैं।
और यह भी यह भी एक सवाल अगर इसको इस रूप में देखिए कि 2004 से जो सरकार थी, मनमोहन सरकार, उसमें तो राजद उसमें शामिल थी,
वही कह रहे हैं ना कि भैया राजद शामिल थी।
उसके बाद की उसके बाद की सरकार में भी शामिल थी।
हाँ तो सवाल जो है
तो उस समय कांग्रेस सरकार से आपने विशेष पैकेज क्यों नहीं लिया? मैंने अगर ये एक ये सवाल उठे, जिस तरह से पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी कह रहे हैं कि मरी हुई घोड़ी को चाबुक मारने से अब कुछ होगा नहीं, तो तो सीधे इनकार कर रहे हैं सुशील कुमार मोदी कि अब कुछ नहीं होगा, अब ये सब करने से अब कुछ नहीं होगा। यह भी है कि सवाल कि क्यों कुछ नहीं होगा। तो उनका कहना है कि 2002 के बाद किसी राज्य को जो पिछड़े हुए रहे हैं उनको विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया गया है, तो नहीं दिया जाएगा।
ना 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 नहीं इस इस मुद्दे पर ना कुल मिला के ये तमाम पार्टियाँ, ठीक है ना, वो भाजपा भी कहे ना ब्रेन बास है, ठीक है, आप कह रहे हैं कि नहीं है, नहीं हुई है, तो कहने से काम नहीं ना चलेगा भैया। तो आप जिस समय अभी तो उनके सहभागी रहे हैं और आप नहीं अगर देना है, नहीं कुछ करना है, तो सुशील मोदी के कहने की क्या बात हो जाती है? सुशील मोदी आज के तो किस हैसियत से बोल रहे हैं? बोलना है तो केंद्र सरकार मना कर दे ना साफ़ तौर पर, भाजपा आधिकारिक रूप से मना कर दे कि नहीं आपकी मांग कहीं जायज़ नहीं है और ये आपकी मांग कहीं सही नहीं ठहरती, आपको नहीं देंगे। तो कहे ना कि धूल झोंकने की जो बात हो, जो चाहे नीतीश कर रहे हो, लालू कर रहे हो, भाजपा भी इस मामले में समान रूप से हकदार है। और फिर वही बात जब ले दे के आती है कुल मिला के कि आज़ादी के पचहत्तर साल हो गए, आज के तारीख अब आपको विशेष राज्य, जिस समय भारत बिहार माने भारत स्वतंत्र राज्य के रूप में आया था, उस समय बिहार का क्या बिहार की क्या स्थिति थी, वहाँ रोज़गार का क्या स्थिति था, वहाँ जो क्या जीडीपी वगैरह बोलते हैं सबको, क्या स्थिति थी। कालक्रम में जो नीचे चले गए उसमें अब किसकी भूमिका को हम कम माने और ज़्यादा माने? आज के तारीख में जहाँ खड़ा है, आप विशेष पैकेज क्यों लेंगे? विशेष पैकेज लेके क्या करेंगे, यह भी सवाल है ना। लेना देना का तो बात छोड़ दीजिए, वो भाजपा भी नहीं बोलेंगे कि हम नहीं देंगे, क्योंकि सुशील मोदी के कहने से कुछ बातें नहीं होती है, क्योंकि सुशील मोदी पर भी चर्चा करेंगे तो बहुत बातें हो जाएगी, लेकिन वो सब कहीं नहीं होगा। लेकिन अगर विशेष राज्य का दर्जा वो मांग भी रहे हैं और भाजपा दे भी दे, तो कुल मिला के इससे बिहार की जनता का क्या भला होने वाला है? विशेष दर्जा मिलने से क्या होगा? विशेष दर्जा वाले राज तो है ना आज के तारीख में, कुछ ना घटे जी, जो विशेष दर्जा कुछ कुछ का ना घटा है, अभी है ना कुछ कुछ राज, क्या हो रहा है वहाँ, वहाँ भी तो वही स्थिति है। तो आप फिर जनता को सक्षम बनाने के बजाय, आत्मविश्वासी बनाने के बजाय आप क्या बनाना चाहते हैं? दरबारी, माने ठेठ भाषा में दरबारी बोलिए, याचक, याचक बोलिए, याचक बोल लीजिए। आप क्या करेंगे, पैसा आ जाएगा, क्या कर दीजिएगा? फिर बोलिएगा कि अच्छा चलो वृद्धा को दो हजार पेंशन तीन हजार कर देंगे, सरकार के पास पैसा है, बेरोजगार है तो पाँच हजार महीना देंगे, विधवा है तो तीन हजार देंगे, आप ऐसे ऐसे करके दे देंगे, बीस किलो चावल दे देंगे, आप दो सौ रुपये में सिलेंडर दे दीजिएगा।
स्कूटी दे दीजिए बच्चों को पढ़ने के लिए, बुझा कार भी दे देंगे।
नहीं, विशेष पैकेज में और भी कई चीजें सुधारी जा सकती हैं, जिसमें एक शिक्षा है, स्वास्थ्य है, फिर परिवहन है, फिर यातायात व्यवस्था है, और भी तमाम चीजें हो सकती हैं, ऐसा नहीं है।
कुल नहीं, हम देखिए यही केंद्रित यही बातें हैं जो हम कहे, शिक्षा की बात है, रोजगार की बात है, ठीक है ना। लोगों को आत्मनिर्भर और प्रगतिशील कैसे बनेंगे जब शिक्षित होंगे? विकसित विकसित कैसे होगा? जब दिमाग विकसित होगा, आत्मनिर्भर रहेगा, अब हम सक्षम होंगे तब ना कहीं नौकरी निकलेगी जो जाएंगे ढूंढने। जी सकता है कि क्या कर लिए। और आज की तारीख में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए आज नब्बे से जोड़िए कितना साल, तैतीस साल हो गया ना जी। तैतीस साल में लालू नीतीश मिला के तैतीस, उसमें भाजपा भी घुसेर लीजिए, तीनों मिला के तैतीस हुआ। अलग अलग बांटिएगा तो उस हिसाब से भी बांट लीजिए। तो कुल में आज तक क्या किया आप शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए? तो विशेष पैकेज होने के बाद क्या गारंटी कि उस शिक्षा को बढ़ावा मिल जाएगा और नहीं हो जाएगा? आप आत्मविश्वास जगाइए ना लोगों में। साधन से ही नहीं होता है, आत्मविश्वास से भी होता है। आपको अगर पांच सौ रुपए की जरूरत है, एकदम प्रैक्टिकल बात करें, इसमें कहीं कुछ नहीं है। आपको अगर पांच सौ रुपए की जरूरत है, दिल्ली जाना है, आप कंपटीशन की परीक्षा देने के लिए जा रहे हैं, आप सक्षम नहीं है, मैंने आपको सहयोग किया, यह कहते हुए सहयोग किया कि जाइए निर्भय जी, आप जाइए, परीक्षा जरूर पास कर जाइएगा, बहुत बढ़िया बुलंदी से जाइए, है ना, ये क्वेश्चन पूछ सकता है, ऐसा कर सकता है। और यही मदद यह करके दिया, अच्छा लीजिए पाँच सौ रुपया जा तो रहे हैं, जाइए, क्या होगा नहीं होगा, नहीं है जाइएगा तो क्या हो जाएगा महाराज, परीक्षा दे के क्या कर लीजिएगा। तो दोनों में फर्क नहीं होता है। एक सरकार तो कम से कम ठीक है, आप कुछ नहीं कर सकते तो मनोबल तो दे सकते हैं ना। यही मामले में कहाँ क्या हुआ? क्या पहले के जमाने में पांच किलोमीटर दस किलोमीटर में जाके स्कूल में बिहार के लोग नहीं पढ़ते थे? उस समय I S I P S नहीं होते थे क्या? उसके मात्रा में आज ज्यादा हो गया है क्या? कहीं कुछ हम तो परिवर्तन नहीं देखे। मेरे गांव में जिस उस जमाने में भी I S I P S होते, डॉक्टर इंजीनियर आज भी हो रहा है, लेकिन मात्रा तो आज कम है। हमारे गांव में हाई स्कूल खुल गया।
तो चिराग पासवान जो कह रहे हैं कि ये कुछ और नहीं, बस वोट पाने का एक स्लोगन, एक नारा फिर से नीतीश कुमार ने उछाला है और देखना होगा कि उसका क्या।
अब बेशक बेशक देखिए, इससे इससे विशेष राज्य का दर्जा की आरक्षण उरक्षण का तो कर रहे थे तो वहां तक समझ में आ रही थी, ठीक है ना, उसमें भी बहुत बातें हैं।
नहीं, उसमें एक उसमें एक यह हो गया कि चूंकि आरक्षण तो मान लीजिए कि वो अपने कोटे में रखेंगे ही कि उनकी उपलब्धि है, लेकिन अब चूंकि विशेष राज्य का दर्जा अगर नहीं दिया तो पूरा का पूरा जो है वो और पिछड़ेपन का जो जो कुछ भी बचा हुआ है वो केंद्र सरकार उसके लिए दोषी ठहराएंगे। प्रचार में कम से कम इससे तो सुविधा हो ही जाती है।
तो ठीक है, प्रचार करेंगे तो जनता भी अब उतना भोली भाली नहीं है, नहीं समझ रहे हैं। अब अब आप किसी को बताइएगा कि देखो उतारा उगा हुआ है <laughs> दिन में तो ऐसा नहीं है, अंधा अब नहीं बचा, उतना भी अब बेवकूफ नहीं है लोग, समझ रहा है और हिसाब तो करेगा। अगर ऐसा नहीं होता तो इसी लालू राबड़ी राज में जब लालू का चरमोत्कर्ष था, एक अदना सा आदमी राबड़ी देवी को मुख्यमंत्री रहते हुए ही राघोपुर में हराया ना जी, सतीश कुमार नाम का युवक हराया था ना, जिस समय यही नीतीश कुमार की पार्टी से न जीते थे सतीश, जो टिकट देने के लिए उनको कोई आदमी नहीं मिल रहा था। आपको याद होगा कि रामविलास जी को भी वहां उम्मीदवार देना था, कोई नहीं मिला था, तो एक ऐसा आदमी को दे दिया था। हम उसका प्रमाण प्रमाण नहीं दे सकते हैं, लेकिन वहां उस समय चुनाव प्रचार के दौरान ही हुई थी कि रामविलास जी ने अपने ड्राइवर को टिकट दे दिया, ठीक है ना, जब कोई नहीं तैयार हुआ कि चुनाव लड़ेंगे। उस समय सतीश कुमार को भी वैसे ही टिकट मिला था, उनके भाई पत्रकार होते थे, छोटे भाई। जब चर्चा हो रही थी तो बोला अरे कौन लड़ेगा उसके खिलाफ, क्या होगा, तो वो बोला कि अरे मेरा भैया है उसे दे दीजिए ना उसको नेता, वो लड़के हरा दिया, हराया ना, एक चुनाव लड़ा नहीं लड़ा, दूसरा हराया था ना।
तो इन विषयों पर बाद में बातचीत करेंगे। फिलहाल आपने जो समय निकाला उसके लिए आभार।
जी
नमस्कार।
जी नमस्कार नमस्कार।